जय हिंद साथियों, स्वागत करता हूं आपका innovationstudy youtube channel पे। मैं संदीप चौधरी और आज हम पढ़ेंगे जनरल साइंस के 50 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपके आने वाले हर एग्जाम में आपकी हेल्प करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं और हमारी 91 नंबर ये क्लास रहेगी। फर्स्ट नंबर क्वेश्चन देखिएगा, आज की क्लास का आपके सामने है। क्वेश्चन है सामा, समान आवेशों में होता है, तो समान आवेशों में प्रतिकर्षण होता है, यानी ए ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। जबकि जो विपरीत आवेश होते हैं उनमें एक दूसरे को आकर्षित करते हैं। अगला क्वेश्चन देखो भी, सेकंड क्वेश्चन है, किसी भी परमाणु के उदासीन होने का कारण क्या है? तो हो जाएगा प्रोटॉनों व इलेक्ट्रॉनों की संख्या का बराबर होना, यानी डी ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखो अभी, थ्री नंबर क्वेश्चन आपके सामने है, विद्युत दर्शी का कार्य क्या होता है? तो आवेशों की उपस्थिति का पता लगाने का, यानी ए ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा, फोर नंबर क्वेश्चन आपके सामने है। क्वेश्चन है, विद्युत आवेश के मूल कण कौन कौन से हैं? तो हो जाएगा उपरोक्त सभी, यानी आवेशों की आवेश, उनकी योज्यता और विद्युत आवेश का संरक्षण और हो जाएगा विद्युत आवेश का क्वांटमीकरण, यानी डी ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। अगला फाइव नंबर क्वेश्चन देखो अभी, आवेश संरक्षण का नियम है, तो आवेश संरक्षण का नियम हो जाएगा आवेश को न तो उत्पन्न किया जा सकता और ना ही नष्ट किया जा सकता, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखो अभी, सिक्स नंबर क्वेश्चन आपके सामने है, आवेश का क्वांटमीकरण गुण क्या होता है? तो हो जाएगा आवेश को ई पॉजिटिव या फिर ई नेगेटिव के पूर्ण गुणजों में पाया जाना, आवेश का ई पॉजिटिव और ई नेगेटिव के पूर्ण गुणजों में पाया जाना, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखो भी आपके सामने है, क्वेश्चन है, इलेक्ट्रॉन पर आवेश होता है, तो इलेक्ट्रॉन पे ऋणात्मक आवेश होता है, जिसे हम ऋणात्मक आवेश होता है, बी ऑप्शन हो जाएगा, जिसे हम इस प्रकार से डिनोट करते हैं। अगला क्वेश्चन देखो भी आपके सामने है, क्वेश्चन है, विद्युत आवेश सदैव इलेक्ट्रॉनों का पूर्णांक गुणज होता है, यह विद्युत आवेश के कौन से गुण से संबंधित है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा वो होगा आवेश का क्वांटमीकरण, यानी सी ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। नाइन नंबर क्वेश्चन देखो अभी आपके सामने है, नौ नंबर क्वेश्चन है, मात्रकों की अंतर्राष्ट्रीय प्रणाली में आवेश का मात्रक होता है, तो हो जाएगा कूलाम, यानी ए ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। टेन नंबर क्वेश्चन देखो अभी, टेन नंबर क्वेश्चन आपके सामने है, यदि किसी वस्तु में एन वन इलेक्ट्रॉन तथा एन टू प्रोटॉन है तो उस पर कुल कितना आवेश होगा? तो उस पे ए व बी दोनों, यानी सी ऑप्शन है वो आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा।
अगला क्वेश्चन देखो भी 11 नंबर क्वेश्चन आपके सामने है। क्वेश्चन है आवेश व द्रव्यमान में अंतर क्या होता है? तो आवेश सदैव है वो धनात्मक होता है और सॉरी द्रव्यमान सदैव धनात्मक होता है और आवेश धनात्मक और ऋणात्मक दोनों होते हैं। तो सी ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन देखो भी आपके सामने क्वेश्चन है, पदार्थ के आवेशित मूलकण होते हैं तो वो हो जाएगा इलेक्ट्रॉन व प्रोटॉन, यानी ए ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। तेरह नंबर क्वेश्चन देखो भी आपके सामने है, क्वेश्चन है इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान होता है, तो इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान नाइन दशमलव वन इंटू टेन की पावर माइनस थर्टी वन के जी होता है, यानी सी ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। चौदह नंबर क्वेश्चन देखो भी आपके सामने है, क्वेश्चन है सुपर कंडक्टर की चालकता कितनी होती है, तो असीमित होती है, ए ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखो अभी पंद्रह नंबर क्वेश्चन आपके सामने है, क्वेश्चन है विद्युत आवेश के चारों ओर का वह क्षेत्र जिसमें कोई आवेश आकर्षण व प्रतिकर्षण बल का अनुभव करते हैं क्या कहलाता है? तो वो ए और बी दोनों कहलाता है, यानी विद्युत क्षेत्र और विद्युत बल क्षेत्र दोनों ही कहलाएगा, ठीक है। तो डी ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। सोलह नंबर क्वेश्चन देखो अभी निम्नलिखित में से विद्युत बल रेखाओं के गुण क्या है? विद्युत बल रेखाओं के गुण क्या है? तो हो जाएगा उपरोक्त सभी, ऑल ऑफ these आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। सत्रह नंबर क्वेश्चन देखो अभी विद्युत बल रेखाएं कहाँ से निकलती है और कहाँ समाप्त होती है? तो आपका राइट आंसर होगा धनावेश से निकलती है और ऋणावेश पे समाप्त हो जाती है, तो सी ऑप्शन है वो आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मात्रक क्या होता है? तो आपका राइट आंसर होगा न्यूटन प्रति कूलाम होता है, डी ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा, उन्नीस नंबर क्वेश्चन आपके सामने है, निर्वात की विद्युतशीलता का मान कितना होता है? तो निर्वात की विद्युतशीलता का मान है वो एट दशम, एट दशमलव एट फाइव इंटू टेन की power minus twelve coulomb square minus newton metre square, यानी ए ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन देखो अभी, वे अणु जिनके एक सिरे पर धनावेश तथा दूसरे सिरे पर उतना ही ऋणावेश हो क्या कहेंगे उसे? तो विद्युत द्विध्रुव कहेंगे, ठीक है, विद्युत द्विध्रुव कहेंगे। बी ऑप्शन है वो आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। इक्कीस नंबर क्वेश्चन देखो अभी आपके सामने है, क्वेश्चन है निम्न में से विद्युत द्विध्रुव के उदाहरण कौन से हैं? तो उपरोक्त सभी, अमोनिया है, पानी है, मीथेन है, ये विद्युत द्विध्रुव के एग्जाम्पल हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन देखो अभी बाईस नंबर क्वेश्चन है, परमाणु विद्युत द्विध्रुव नहीं होता क्योंकि इसमें परमाणु में धनावेश व ऋणावेश का केंद्र एक होता है, इसीलिए, और दूसरा कारण हो जाएगा परमाणु विद्युत उदासीन होता है। तो ए और बी दोनों, सी ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा।
तेईस नंबर क्वेश्चन देखो भी, जिन पदार्थों में से आवेश का प्रवाह है आसानी से हो जाता है वे क्या कहलाते हैं? यानी जिन पदार्थों में आवेश का प्रवाह है आसानी से हो जाता है उससे हम क्या कह क्या कहेंगे? तो चालक बोलेंगे उसे, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखो भी, चालक। अगला चौबीस नंबर क्वेश्चन है, इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों में प्रयुक्त होने वाले ट्रांजिस्टर किन पदार्थों से बनाए जाते हैं? तो वो अर्धचालक पदार्थों से बनाए जाते हैं, यानी सी ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। 25 नंबर क्वेश्चन देखो भी, सुपर कंडक्टर, सुपर कंडक्टर कौन सा है? तो अतिचालक है वो एक क्या है? सुपर कंडक्टर है। डी ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। 26 नंबर क्वेश्चन देखो भी, सर्वाधिक विद्युत चालकता का सर्वाधिक विद्युत चालकता वाला पदार्थ कौन सा है? तो चांदी हो जाएगा। डी ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। सत्ताईस नंबर क्वेश्चन देखो भी, अति चालकता की खोज किसने की थी? तो आपका राइट आंसर होगा केमरलिंग ओनिस ने 1911 में की थी भी, केमरलिंग ओनिस ने 1911 में। अगला क्वेश्चन देखो भी, 28 नंबर क्वेश्चन है, एक समान विद्युत क्षेत्र में अभिलंबवत प्रवेश करने वाले इलेक्ट्रॉन का पथ कैसा होता है? तो वो परवलयाकार होता है, यानी ए ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखो भी, उनतीस नंबर क्वेश्चन आपके सामने है। क्वेश्चन है, धातुओं में विद्युत चालन की क्रिया किसके कारण होती है? तो वो होती है मुक्त इलेक्ट्रॉनों के कारण, यानी बी ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। तीस नंबर क्वेश्चन देखो भी आपके सामने है, अर्धचालक की चालकता बढ़ाई जा सकती है, तो वो ताप को बढ़ाकर और अशुद्धियों को मिलाकर, यानी ए और बी दोनों, सी ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखो भी, इकतीस नंबर क्वेश्चन आपके सामने है। क्वेश्चन है, आवेश का पृष्ठ घनत्व कितना होता है? तो आवेश का पृष्ठ घनत्व होता है, पृष्ठ घनत्व इक्वल होता है आवेश अपॉन में क्षेत्रफल, यानी ए ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखो भी, बत्तीस नंबर क्वेश्चन है, खोखले चालक के बीच विद्युत क्षेत्र कितना होता है? तो शून्य होगा, यानी सी ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। तैंतीस नंबर क्वेश्चन देखो भी आपके सामने है, किस वैज्ञानिक ने तड़ित चालक का आविष्कार किया था? तो आपका राइट आंसर होगा बेंजामिन फ्रैंकलिन ने, यानी ए ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखो भी, चौंतीस नंबर क्वेश्चन आपके सामने है। क्वेश्चन है, तड़ित चालक इमारतों को नष्ट होने से किस प्रकार बचा सकते हैं? तो आपका राइट आंसर होगा ये आवेश को पृथ्वी तक भेज देते हैं, यानी ए ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पे लेके चलता हूं, पैंतीस नंबर क्वेश्चन देखो भी, नुकीले भाग का पृष्ठीय घनत्व होता है, तो वो हो जाएगा सबसे अधिक होगा, यानी ए ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, एक आवेशित खोखले गोले के केंद्रक पर विद्युत विभव कितना होगा? तो शून्य होगा, सी ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। सैंतीस नंबर क्वेश्चन देखो भी, वह भौतिक राशि कौन सी है जो दो आवेशित वस्तुओं के बीच आवेश के प्रवाह की दिशा को निर्धारित करती है? तो वो आपका राइट आंसर होगा विद्युत विभव, यानी बी ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा।
अगले क्वेश्चन पे लेके चलता हूं, 38 नंबर क्वेश्चन देखिएगा, विद्युत विभव को प्रदर्शित करते हैं। तो विद्युत विभव को हम V बराबर W अपॉन में Q से डिनोट करते हैं। ए ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। V यहाँ पे क्या है, विद्युत विभव है, और W यहाँ पे किसी आवेश को विद्युत क्षेत्र तक लाने में किया गया कार्य को डिनोट करता है, और Q यहाँ पे आवेश होता है। अगला क्वेश्चन देखो अभी उनचालीस नंबर क्वेश्चन है, विद्युत विभवांतर का एसआई मात्रक क्या होता है? तो आपका राइट आंसर होगा वोल्ट, यानी सी ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखो अभी नेक्स्ट 40 नंबर क्वेश्चन है, धन आवेश का प्रवाह होता है। तो आपका राइट आंसर होगा धन आवेश का प्रवाह सदैव उच्च विभव से निम्न विभव की ओर प्रवाहित होता है। ए ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। 41 नंबर क्वेश्चन देखो अभी, 41 नंबर क्वेश्चन आपके सामने है, विभव क्या निर्धारित करता है? तो विभव है, विभव है वो आवेश प्रवाह की दिशा को निर्धारित करता है। सी ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। बयालीस नंबर क्वेश्चन देखो अभी आपके सामने है, क्वेश्चन है, यदि किसी धारावाही चालक के दो बिंदुओं के बीच एक कूलाम आवेश को एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाने के लिए एक जूल कार्य किया जाता है तो इन दो बिंदुओं के बीच विभवांतर कितना होगा? तो आपका राइट आंसर होगा एक वोल्ट होगा, यानी सी ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। तियालीस नंबर क्वेश्चन देखो अभी आपके सामने है, बारह विभवांतर के दो बिंदुओं के बीच दो कूलाम आवेश को ले जाने में, ले जाने के लिए कितना कार्य किया जाता है? तो वो आपका राइट आंसर होगा 24 जूल कार्य किया जाता है। सी ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। अगला चौवालीस नंबर क्वेश्चन देखो भी, किसी चालक सिरों के बीच विभवांतर मापने की युक्ति क्या होती है? तो वो वोल्ट मीटर होती है, यानी ए ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। और वोल्ट मीटर को सदैव पार्श्व क्रम में संयोजित किया जाता है। 45 नंबर क्वेश्चन देखो अभी, आवेश के प्रवाह की दर को क्या कहते हैं? तो आपका राइट आंसर होगा विद्युत धारा बोलते हैं, यानी बी ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। अगला 46 नंबर क्वेश्चन देखिएगा आपके सामने है, यदि टी सेकंड में क्यू कूलाम आवेश चाल के, चालक के किसी बिंदु से गुजरती है तो विद्युत धारा क्या होगी? तो विद्युत धारा होगी आई बराबर क्या हो जाएगा, क्यू अपॉन में टी हो जाएगा, क्यू अपॉन में टी, यानी ए ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखो अभी सैंतालीस नंबर क्वेश्चन आपके सामने है, क्वेश्चन है विद्युत धारा का एसआई मात्रक क्या होता है? तो एम्पियर होगा, ए ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखो अभी 48 नंबर क्वेश्चन आपके सामने है, किसी विद्युत बल्ब के तंतु में से 0.5 विद्युत धारा दस मिनट तक प्रवाहित होती है तो विद्युत परिपथ में प्रवाहित विद्युत आवेश का परिणाम ज्ञात कीजिए। तो परिणाम क्या कितना होगा अभी, 300 कूलाम हो जाएगा इसका परिणाम, ठीक है। तो ये किससे हम ज्ञात कर सकते हैं, कूलाम अपने प्रवाहित विद्युत आवेश का परिणाम ज्ञात करना है तो आपको पता है I बराबर क्या होता है, Q upon T। I बराबर क्या होता है, Q upon T होता है, जिसमें या फिर अपन इस प्रकार से भी लिख सकते हैं इसको, Q बराबर क्या होगा, I up, I into T हो जाएगा, ठीक है ना। तो इस फॉर्मूले से अपन ज्ञात कर सकते हैं। उनचास नंबर क्वेश्चन देखो भी, विद्युत धारा है, विद्युत धारा एक क्या है, अदिश राशि है, बी ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। पचास नंबर क्वेश्चन देखो अभी, फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन आपके सामने है। क्वेश्चन है विद्युत धारा के मात्रक की परिभाषा है, तो वो हो जाएगी एक कूलाम आवेश के प्रवाह से होती है, एक कूलाम आवेश के प्रवाह से होती है, यानी बी ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। तो आशा करता हूँ फ्रेंड्स आज की क्लास में हमने 50 क्वेश्चन कवर किए हैं, सभी क्वेश्चन आपको समझ में आ गए होंगे। अगर फिर भी कोई भी क्वेश्चन में आपको डाउट लगती है तो मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर करें, आपके डाउट को क्लियर किया जाएगा। क्लास पसंद आई है तो दिल से लाइक करना दोस्तों, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करना अपने दोस्तों के साथ में, ताकि सभी दोस्तों को क्लास का लाभ मिल सके। और क्लास कैसी लगी मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, पास में लगे बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना, ताकि जैसे ही इसका नेक्स्ट वीडियो डालें तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच जाए और आप तुरंत उसका लाभ उठा सको। तो आज की क्लास में इतना ही फ्रेंड्स, मिलेंगे हम नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।